नमस्कार दोस्तों दधिमधी संस्क्रीट है जो किसनल मेंॠ आपका स्वागत है। दोस्तों इसमें रेट की पेच्छा में कुछ संस्क्रीट का जो दिद्ति करह पत्र है उसमें कुछ न險yn अचेलिबस feux जोड़ा गया है जो लेंग्वेज सेकिंड है उसमें जैसे समय लेकन और समय लेकन के साथ अलंकार कि संख्या ग्याना कि संख्या ग्याना ऐसे कुछ तोपिक है जिनको नए सीरे से जोड़ा गया है अब इनका जो इस्तर रहेगा वो रहेगा मादे मिल मादे मिल इस्तर का प्रश्न पूच्छे दाएंगे कक्षा दस तक के वर्तमार में राजस्तान वाजिविक शिक्षा बोड़ में चलने वाली जो पाठी पुस्तक है कक्षा दस की उसमें संख्या ग्यानम और कक्षा बाया की पाठी पुस्तक है उसमें अलंकार और इन दोनों में समय लेकन समान रूप से पाठी पुस्तक में है तो हम इसी आदार पे समय लेकन अलंकार और संख्या ग्यानम इसको हम बारी बारी से पढ़ेंगे आज हम जिस वीशे को ले रहे हैं उसका नाम है समय लेकन समय लेकन समय लेखन में दरसल होता है कि जैसे कई बार इसा होता है अक्सर हम देखते हैं कि जैसे हमने एक दो तीन चार से भारत तक के संख्याओं को याद कर लिया और उसको वैसे के वैसे लिखने सुनू कर देते हैं तो यह जो तरीका है, जिससे सवा को क्या कहते हैं, पोने को क्या कहते हैं, साडे को क्या कहते हैं, और जैसे मालोग किसी, जिस दस बजने में पास मिनट कम है, या दस बजगर के पास मिनट हो गए हैं, तो यह जो इसको जो समय लेखन, जो वाकिय में जो प्रियोग होगा, तो पर उनका समासिक नियुमों का पालन होगा तो यह वीडियो थोड़ा सा के लंबा जरूर हो सकता है आज हम इसको बारिटे से सीखने का प्रियास करेंगे और बहुत ही सरल टॉपिक होने के साथ यह थोड़ा सा क्लिष्ट भी है क्योंकि जहां पर संदी नियुमों के बात आती समय लेखन का वीडियो है वो जल्दी से लाया जाए इसके साथ साथी एक वाच्ची परिवर्तन जो लें भासा भश्ट और भासा सेकेंड दोनों में समान्द रूप से है वाच्ची परिवर्तन यदि आपने कारक पर करन अभी तक नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाकर करने पर पूरा वीडियो अब आज जाकर के देख सकते हैं और दोस्तों जदी सी इसको शेल भी कर दीजिए और आपने भी तक यह दी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्लेस करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिक्शन आपको मिल जाए तो सु उसके बाद आगे धीरे धीरे हम उस पर चर्चा करेंगे क्रम बद्धत तरीके से तो एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ नौ दस ग्यारा और बारा एक को बोलेंगे एक वादनम दो को बोलेंगे द्वी वादनम तीन को बोलेंगे त्री वादनम चार को बोलेंगे चत्तुर वादनम यहाँ पर सब्द है चत्तु और रुत्व विशरक से रे को आदेशवा विशरकों और चत्तुर वादनम पांच को बोलेंगे पंच वादनम छे को बोलेंगे सड वादनम साथ को बोलेंगे सप्त वादनम आठ को बोलेंगे अश्त वादनम नो को बोलेंगे नव वादनम 10 को बोलेंगे 10 वादनम 11 को बोलेंगे 11 वादनम और 12 को बोलेंगे 12 वादनम ये तो एक साधरन जनकरी है जिसके जिसकी हमें जनकरी होनी ही चाहिए कि किसको क्या बोला जाएगा एक को एक वादनम, दूवादनम, त्री वादनम, चतुर वादनम, पंच वादनम, सड़ वादनम, सब्त वादनम, अश्ट वादनम, नव वादनम, दस वादनम, एकादस वादनम, द्वादनम इसमें अब कुछ विशेज चीजें जिनको हमें ज्यान में रखना है, जैसे सवा को क्या बोलेंगे, क्योंकि अधितर प्रश्णी यही से उठते हैं, साड़े को क्या बोलेंगे, और कौने को क्या बोलेंगे, सवा को बोलेंगे सपाद, साड़े को बोलेंगे साड़, और कौने को बोलेंगे पादूर, संस्क्रीट में जब हम समय लेकन करते हैं, तो यह ध्यान रखने ही होगी बात है, कि मिनिटों को पहले लिखा जाएगा, उसके बाद जो घंटा होगा उसको बाद में लिखा जाएगा, पहले मिनट इसके बाद में आने वालत जो समय है गंटा उसको लिखा जाएगा, जैसे चार बज़ करके तीस मिनट है तो इसमें तीस को पहले लिखा जाएगा तीस का मतलब यह आपने यह साड़े चार बज़े की बात कर रहा है तो साड़े को क्या बोलेंगे सार्ध और चार को क्या बोलेंगे चतुर वाधनम सार्ध यह उदारण के लिए बता रहा हूं चतुर वाधनम तो साड़े चार को हम क्या लिखेंगे सार्ध चतुर वाधनम ऐसा हम लिखेंगे लेकिन जब यह वाक्य पर प्रियोग होगा और जब इसमें संदी नियुम का पालन होगा तब हम कैसे इनको करेंगे उसके बारे में हम जानकारी अब यहां से हम उसको पढ़ना इस्टार करते हैं सबसे पहले हमें यह बैसिक जानकारी होने चाहिए कि सबा को क्या बोलेंग करते हैं यहीं से प्रश्न बनेंगे और यहीं हम तूइटी करते हैं और यहीं हमें इसको सही करना है चलिए तो दोस्तों अब यहां से बात को सुलू करें कि हमें पता है कि सबा को क्या बोलेंगे साड़े को क्या बोलेंगे हम इतना समझ चुके हैं सबा सार्द और पाधुन अब वहां पर वो किस तरीकी से बात की प्रियोब करवाएगा जैसे इसमें कुछ ऐसे जो बाक्य हैं ऐसे कुछ समय समय हैं जिसको हमें दियान रखना है जैसे एक तो अश्ट कि एक एक आदर्स और प्शक करेंगे क्योंकि इनमें अधितर संदी नुमधा पाल्ण घृत हैं कि यहाँ और आ यहर है तो नवे इन दूनें आ जो इन पर संदी निंदो के नत्रजत ही हमें इसी रूल है जो संस्करित के विद्धियारती हैं वूदि इस इस चीज को समझते हैं लेकिन जो संस्कृत से नहीं है वो इस चीज में तुरूटी करते हैं कि यह इसमें कहां चला गया तो वो उसमें कौन सी संदी के नियुमों का पालन होगा हम उस पर थोड़ी चल्चा करेंगे एक तो यह हमें घ्यान रखना है एक हमें यह घ्यान रखन एक होगी आए हुद यंघारो छिधो फीना चीजों पर कży जैसे पांच कितनी बज़कर दसज़कर की पास मिने चैह से लेकिन जैसे पांच बज गए पचपन हो गया तो एसी इस्तती में हम क्या लिखेंगे उसको सबसे पहले तो यह जिहां लिखना है तो इसमें होता क्या है कि जब दस बजगर के पांस मिनट अर्था दी पांस मिनट अधिक हैं तो दस को क्या लिखेंगे सबसे पहले मिनट को लिखेंगे तो पंच कलोतर इसको अलग लग लिखने के तरीके बता रहा हूं पंच कलोतर दस वादनम, ऐसा लिखेंगे, यदि वहापर तो हमारे सामने ओप्सन होंगे, यदि ओप्सन में कलोतर शब्द नहीं आया, तो फिर हम उसको कैसे दिखेंगे, उसमें फिर वहापर वो दिख शब्द का प्रियोग करेगा, पंच कला दिख, पंच कला दिख, पंच कला दिख, दस वादनम, पंच कला दिख, दस वादनम, तो हमें यहाँ पर यह चीज द्यान रखनी है, यह तो वो कलोतर सब्द का प्रियोग करेगा, और यदि कलोतर सब्द का प्रियोग में करेगा, तो वो दिख शब्द का सब्सक्राइब करें तो यह सब्सक्राइब करें तो इसको क्या बोलेंगे विंसत्ति कि वही कलोतर कलोतर नहीं लिखेंगे तो दिक लिखेंगे और आई क्या है पंच वादनम यह तो हम विंसत्ति कलोतर पंच वादनम करेंगे यह विंसत्ति दिक बंच वादनम करेंगे और कला सब्द का अच्छा करें यह नहीं करें यह नहीं करें और दिक तो पांच है दस बज करके या पांच मिनट अधिक हैं दस बज करके तो इन दोनों सब्दों का भी प्रियोग कर सकता है इसलिए मैंने यहां पर करदा सब्द का प्रियोग नहीं किया है अब यहां पर यह सबसे ध्यान रखने ही हो यह बात है कि जब भी हम 45 की बात करें तो अधिकतर यहां पर जल्दी-जल सब्द का इस्तेमाल करेंगे तो पॉने को क्या बोलेंगे पादूल सब्द वादनम यह सब लिखेंगे हम इसको अब 55 मिनट 55 मिनट का मतलब क्या है कि 8 बज़कर के 55 मिनट हम इसको कैसे बोलेंगे नो बज़ने में 5 मिनट कम है तो जब अधिक हो तो उसके लिए दिक शब्द का प्रियोग होगा और कम हो तो उसके लिए न्यून शब्द का प्रियोग होगा यह ध्यान रपनी योग के बात है तो नो बज़ने में 5 मिनट कम है तो कितने कम है पांच तो पंच वदिक रहा है क्टेव यहां कि वो सब्सक्राइब को सय ऑफिते हैं स्वाPS पन्च शॉत्ट जैन कल तो हम यह दियान है जिसमें पच्पन पचास तो पंचासत कला न्यून पचास तो दस कला न्यून नव वादनम जैसे यहां पर पचास ओ आठ बजगर के पचास मिनट हो तो ऐसे स्थति में हम क्या करेंगे दस कला न्यून अधित की बात करेंगे तब डिक शब्ड करेंगे कमост वाद करेंगे अब अग्जनेर के उपपर और उप्सेwnों के उपर निरबर करेंगा कि वह इसमें कला सब्ड का कहास्द करें या नहीं करें वह बद्याभ, नहीं हैं, लेकिन हमें डूनों चीज़ देहां रख नहीं ही कि कलतर सब्ध का भी प्रियोग होगा, और कला सब्द भी प्रियोग होगा, एक चीज तो यह, अब यहां पर बैझ नोने करें, कि यह कैसे संदी नियुमों के अंतरगत इनका प्रियोग होगा और उसके बाद हम और थोड़ी सी जो है उसके हम चर्चा कर लिए यह वीडियो आपको कैसा लग रहा है आप नीचे कमेंट बूक्स में जाकर करके जरूर से कमेंट चलें और अगला वीडियो कौन सा लेकर के आ ठीके आठ बज़ करके दस मिनट ग्यारा बज़ करके पंद्रा मिनट यह देखें यह दो चीजें इसमें आप समझाएंगे कि कहां पर क्या करना है दस कला या दस कला या दस दिक दस दिक या दस कला यह दस कलोतर दस कलोतर अश्ट वादनम इसा हूं लिखेंगे और यहां पर लिखेंगे सफाद एकादस वादनम इसा ही लिखेंगे क्योंकि बताया है इसा रहा है इसमें आता है इसा है तो हम इसा ही लिखेंगे अब हमें यहां पर यह ध्यान रखना है कि यह रै और यह यह द आ इनमें हमें सन्जे निम्मों को पालग करना है अ धन अ बराबर अ अ अके सर्वरन ने दिर्जली सूत्र से इसमें दिर्गा अदेश होगा तो यहां पर यह क्या रूप बनेगा दस कलोतरास्ट वादन हमें ही ध्यान रखना है यहां पर यह संदी नीमों का पालन दरना है जो नौन संस्क्रीज के हैं उनके लिए विशेश हैं क्योंकि वो इस चीज़ को जंदी सी नहीं पकड़ पाएंगे कि यहां पर यह अ का भाग गया जो ए निकावाता ना वो अब य यहां पर यह और यह मिलकर के क्या हो गया आ हो गया ऐसी इस्तिती में यह दस कलोतरास्ट वाधनम एसा हुन रूप लिखेंगे नेकी ऐसा लिखेंगे दस भूर वो सकता हुन लिखे और सहलांकि यह संदी जो है वो वक्ता के इच्छा के उपर निर्वर करती है लेकिन अध पक्ता स्वेसंदि यह संदी वर्दी रहागिश्ट वर्दी रेची एक सुत्र है statी वर्दी रेची कर यूदी सुत्र से जब आ के बारा हम सवरेड़ या आी हो तो इसका आ आई हो जाता है ऐसा इसमें कहा गया है इस सुत्र थैं अंजर तो हम इसको कैसे किसे लिखेंगे ए और यहां पर यह ए तो इसका मिलकर कि क्या हो जाएगा ऐ ऐसी इस्थिति में सपादेक कादस वादनम अब आप समझ गये होंगे कि जब भी हम एक की भी बात करेंगे तब उसमें भी ऐसे ही रूल्स ऐसे ही नियम लागू होंगे यनि कि हमें यह ध्यान रखना है कि जहां पर यह और यह एक जिसे एक बज़ करके बीस मिनट की बात कर रहा है तो विनसती धिक फिर यहां पर क्या रहा है एक वादनम तो हम इसमें संधी नियमों का पालन कर देंगे तो दिक एक यह यह तो यहां पर इसको प्रियंग कर दिया तो यहां पर इसको क्या कर दिया नहीं कि यह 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 व्रढ़स दिग meme कर दिया तो हमें एक तो यह द्यान रखना है इसमें तो होगा दीर्ग का नियम और इसमें होगा ब्रदी का नियम यह दो हमें ध्यान रखना है एक तो यहां पर दीर्ग और एक ब्रदी इन दोनों नियमों का ध्यान रखना है कि यहां पर यह आई की मात्रा कां से आई आई की मात्रा इस एकी बज़े से आई इस सूत्र के अनुसार यह ब्रदी आदेश होता है एक चीज तो यह अब हम यह तो समझ गए कि एक से बारा बज़े तक फिर सवाल साड़े होने हम इनको लिख सकते हैं कैसे लिखें अब वहां पर क्या होगा कि वह साधान तरीके से तो पुछेगा न हम वादनम सब्द का प्रियोग करेंगे या नहीं करेंगे आज हम इसी पर थोड़ी महत्कुल जो है यही महत्कुल चर्चा है कि हम अधिकतर इसी चीज को याद रखते हैं वादनम वादनम लेकिन हमें वादनम सब्द का कहा प्रियोग करना है और अन्य सब्द का फिर उसके बारे को थोड़ी सचा कई जिससे एक वाक्य है रामा है फिर वो यहां पर किस्थान देगा और वो कहेगा यहां पर कोश्टक में लिख देगा पास बज़ करके दस मिनट और यहां पर लिखेगा कीरड़ा छेत्रे गच्छत्य यहां लिखनेगा और इसके निचे को कुछ अलगलग ओप्सन देगा जैसे ए ओप्सन देगा दस धीप पंच वादने दूसरा ओप्सन देगा दस धीप पंच वादने इसको बिल्क कर देते हैं यह फिर से ओप्सन देगा दस धीप पंच वादने फिर देए ओप्सन देगा सपाद पंच वादने इस तरी के से वो चार ओप्सन देगा अग्रा एक बाक्य मानलों इससा भी दे सकता है एक्जामिनर के उपर निर्वर करता ही है कि अत्रव कि समय लेखनम कुरुप और वह यहां पर लिखके देगा कि जैसे दस बच करके पंद्रम निट यह लिखके दिए और वो इसके भी चार उप्सन देगा उप्सन देगा अग्राइव कि सपाद कि दस वादनम कि वे उप्सन देगा कि सपाद कि दस वादने कि से ओप्सन देगा कि पंचा दस कि दस वादनम कि या देव उप्सन देगा कोपी ने इसा लिख दो कोपी ने अब हमें यहीं के यह देगो हमने दो चीज़े सीखी और दूनों इसमें आवे हमने दो चीज़े कि इसको पंच वादनम सट वादनम सब्त वादनम अश्ट वादनम नव वादनम दस वादनम एका दस वादनम ऐसा हम बोलते हैं तो यहां पर इसने पांच वाज अग्सनों इन सथ कोई मतलब नहीं क्योंकि यह तो यहां से-स ही लेए रखे हैं हम अब दो independence पर अभ्यार यह मता कच्शी सुरू हो गई कि इन दोनमनें सब्स हों प्सपर क्वाध कि दोनों नों न निंसे रीक और यहां पर सही कुन सा होता? बस यह ही आमें सीखना है यदि आपने यह सीखना थिंग लिए ना तो आप involved लेकल जो है वह गलित नहीं होगा मैं बमोगना नाकर कि जब वह समय को क्या करता है। कि क्या कि आच अट बाक्य परियोग यह जो आपक प्र Cricken Ihm प्रियो करवा रहा है कि रामे कीरडाचेत्र गछति राम खेलने के मेदान में जाता है ऐसी इस्थति में हमें जो यह सब्तमी विबक्ति लगी विए ना इसको सही करना है सब्तमी विबक्ति वाले सब्दों को सही करना है तो यहां पर इसका सही उतर क्या होगा या दस धिक पंच वादने, या दस कल उतर पंच वादने, या दस कला धिक पंच वादने, हमें ये सही करना है, जब वो वाकिये में प्रियोग करवा रहा हो, और जब वो वाकिये में प्रियोग नहीं करवा, अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर आत्रे समय लेकन करूँ, यहाँ पर सही समय लेकन की दिये, और उसने गड़ी दे दी या समय लिक करके दे दिया, दस बज करके पंद्रह मिनट, ऐसे इस्तिती में अब उसने वह यहाँ पर कि सपाद दस वगाद नम, हमें यह लिखना और जब आके में में प्रियोग करवा रहा हो, ते कि यह जो सब्टमी वी उत्तित, रामय, रामय, रामय यह UP, रामय सु, तो रामय, सब्टमी वी लेकने आत्रह वाला है ना, यह हमें सही करना है, कः, जब वında वाकिया में प्रि सब्सक्राइब ने जिस वां में सब्सक्राइब कर दो थे कि यहां पर जिसमें वाकियर qualcारा Candice she वह वादनम वाला सही करना है। हमने चाह पांच चीजें अच्छी तरी किसे आज ये सीफी की सवा को सपात बोलेंगे, साड़े को साथ बोलेंगे, पादवन, पोने को पादवन बोलेंगे, ऐसी स्थति में यदि जैसे कम हो रहा हूँ, ये जैसे दस बजने में पांस मिनट क में तो उसके लिए न्यून सब्द का प्रियो करेंगे, और अधिक के लिए दिक्षब्द का प्रियो करेंगे, और इनके लिए समय को मिनट को पहले लिखेंगे, और जो गंटा का टाइम है उसको हम बाद में लिखेंगे, जैसे साड़े चतुर वादरम, अधिक के लिए द देख लेते हैं जिसे एक वजगर के पांस मिनट तो पंच दिक अब यहां पर दिक आया है यहां पर एक को लिखेंगे तो दिक एक सब्सक्राइब करेंगे तो दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा समय लेकर मैं आपको यह बहुत ही सरल टोपिक है लेकिन इसमें दोत्य नहीं मुखा में विश्चेश द्यान लगना है मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जय ही जय भालत